नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्नसेन भारती। आज हम बात करेंगे पंचायत चुनाव के बारे में। पंचायत चुनाव की ऐसी घटना है जिसे जानकर आप भी हैरान हो जाएँगे। बिहार में इन दिनों पंचायत चुनाव जारी है और कई चरणों के मतदान हो गए हैं। बता दें कि नौवें चरण के मतदान के समय वरिष्ठ अधिकारी उस समय हैरान हो गए जब सोमवार को मतदान हो रहा था और मतदान कर रहे वोटरों के अकाउंट से पैसे गायब हो रहे थे। इसके बाद गाँव के लोग परेशान हो गए। बता दें कि यह पूरा कारनामा जो है मुंगेर जिले के सदर प्रखंड के नौवागढ़ी उत्तरी पंचायत के बूथ संख्या 145 का है। पंचायत चुनाव में वोट देने गए वोटरों ने जैसे ही वोट दिया वैसे ही उनके बैंक खाते से पैसे गायब हो गए। इधर बूथ से वोट देकर निकले और उधर मोबाइल पर मैसेज आया कि बैंक अकाउंट से पैसा निकल गया है। बता दें कि यह खेल सुबह से ही जारी था, लेकिन लोगों को इस बात की समझ नहीं आ रही थी आखिर पैसा निकल कैसे रहा है। दोपहर बाद लोगों को समझ में आया कि जब वे वोट देने जा रहे हैं तो उनके अकाउंट से पैसे कट रहा है। जब गाँव के लोगों को इस बात की जानकारी हुई तो गाँव के लोगों ने हंगामा शुरू कर दिया। हंगामा शुरू होने के बाद मुंगेर के सदर एसडीओ खुशबू गुप्ता गाँव में पहुँची, जहाँ लोगों ने अपनी शिकायत अधिकारियों को बताया। साथ ही साथ उन्होंने अपने मोबाइल में पैसे कटने का भी मैसेज दिखाया जो उनके अकाउंट में खाली हुए थे। इसके बाद एसडीओ को पोलिंग बूथ पर तैनात कर्मियों पर संदेह हुआ। संदेह के आधार पर मतदान कर्मी रवि कुमार को पकड़ा गया, उसे पुलिस के हवाले कर दिया गया। जब पुलिस ने इस पूरे मामले के बारे में सख्ती से पूछताछ की तो उसने सारी कहानी बता दी। बता दें कि इस बार बोगस वोटिंग को रोकने के लिए बायोमेट्रिक मशीन लगाया गया था, फर्जी वोटरों को पकड़ा जा सके, लेकिन यहाँ तो खेल ही दूसरा हो गया। गाँव के लोगों ने बताया कि उनके फिंगरप्रिंट लेने वाले कर्मी ने हम लोगों के दो बार फिंगरप्रिंट लिया था। वोटिंग शुरू होते ही ये खेल शुरू हो गया था। पीड़ितों ने अधिकांश महिलाएँ थी और सभी का खाता नौवागढ़ी ग्रामीण बैंक में है। वहां मौजूद ग्रामीणों ने यह भी बताया कि नीभा कुमारी के खाते से पाँच हज़ार रुपये, उषा कुमारी के खाते से चार हज़ार रुपये, मधु देवी के खाते से दस हज़ार रुपये, सोनी कुमारी के खाते से दस हज़ार रुपये, अमृता प्रीतम के खाते से पाँच हज़ार रुपये, रामनिवास चौधरी के खाते से चार हज़ार और जय जयराम चौधरी के खाते से दस हज़ार रुपये निकाले जाने का मैसेज लोगों ने जो है अपने अधिकारी को दिखाया। हालाँकि कई ऐसे लोग थे जिनके अकाउंट का अभी तक स्टेटस नहीं पता चला है कि उनके अकाउंट से जो है कितने पैसे निकाले गए हैं। बता दें कि बूथ पर वोटरों को फिंगरप्रिंट लेने के लिए जिस रवि कुमार की तैनाती की गई थी वह आरोपी ग्रामीण बैंक का सीएसपी संचालक है। लिहाजा उसे पता था कि ग्रामीणों के बैंक अकाउंट से पैसे कैसे निकाले जा सकते हैं। पुलिस ने जब उनसे पूछताछ की तो उसने अपना गुनाह कबूल कर लिया। आरोपी रवि कुमार ने बताया कि वह सीधे सीधे दिखने वाले वोटरों को निशाना बना रहा था। बता दें कि रवि को निर्वाचन आयोग ने वोटरों की उंगली का निशान लेने के लिए उसे टैब दिया था, लेकिन वह उसके अलावा एक अपना बायोमेट्रिक मशीन भी लेकर गया था। वोट डालने जा आ रहे लोगों से वह निर्वाचन आयोग की मशीन पर उंगलियों का निशान लेता था, फिर उसके तुरंत बाद कहता कि उनकी उंगली का निशान सही से नहीं आया है। तब वह अपने बायोमेट्रिक मशीन पर उनके अंगूठे का निशान लेता था। ग्रामीण उनकी मशीन पर भी उंगली का निशान लगाते और अपने बैंक अकाउंट से पैसे ट्रांसफर होने की प्रक्रिया पूरी हो जाती। रवि उसी प्रकार लोगों से बैंक से पैसे निकालता चला गया। अब इस पूरे मामले को लेकर एसडीओ ने बताया कि फिंगरप्रिंट लेने वाले मतदान कर्मी को गिरफ्तार कर लिया गया है। उन्होंने यह भी कहा कि इस पूरे मामले की विस्तृत छानबीन की जा रही है। यदि मतदान के लिए फिंगरप्रिंट देने पर मतदाताओं के बैंक से राशि निकलती है तो वैसे सभी पीड़ित लोगों की राशि अवश्य लौटाई जाएगी। उन्होंने यह भी कहा कि इस धोखाधड़ी में शामिल किसी भी व्यक्ति को नहीं बख्शा जाएगा। तो यह एक बहुत बड़ा मामला है पंचायत चुनाव को लेकर। इससे पहले निर्वाचन आयोग अपनी पीठ थपथपाती रही है कि हमने बायोमेट्रिक मशीन लगाकर फर्जी वोटरों को पकड़ लेंगे या फिर हम पकड़ते रहे हैं, लेकिन जिस तरह का यह मामला सामने आया जिसमें वोट डालने के बाद नोट निकल जा रहा है, इससे सरकार की तो किरकिरी होगी ही होगी और एक तरह से कह लें कि लोगों के बूथ पर जाने की जो संख्या है वो कम जाएगी, क्योंकि लोगों के मन में यह डर होगा कि कहीं ना कहीं अगर हम वोट डालते हैं तो हमारे अकाउंट से पैसे निकल जाएंगे। इस तरह की और भी खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।